तो यहाँ पर है brand new R one five V four two thousand twenty one का मॉडल है और काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है और रेड कलर के अंदर तो क्या ही कहने हैं। और यहाँ पर हमें मिलेंगे अपसाइड डाउन सस्पेंशन जो गोल्डन कलर के है और आगे की ओर से किस तरह का लुक है ये देख सकते हो, काफ़ी खूबसूरत लुक है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्रोजेक्टर लैंप हमें मिलता है जो है एडजस्टेबल, जिसे हम एडजस्ट कर सकते हैं। एम टी फिफ्टी में भी यही सेम आता है। और इसका शिफ्टर किस प्रकार का है वो हम देखेंगे। तो शिफ्टर जो है वी थ्री की तरह ही है, क्योंकि ये जो मॉडल है इसके अंदर किक शिफ्टर नहीं लगा है। अगर आपको किक शिफ्टर चाहिए तो थोड़े पैसे आपको ज़्यादा खर्चने पड़ेंगे। जो है यामाहा आर वन एम के अंदर, आर वन फाइव एम के अंदर जो सिल्वर और ब्लैक कलर के अंदर अभी यहाँ पर मौजूद है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किस प्रकार का ये लुक देती है और इसके अंदर क्या क्या चेंजेस है वो भी हम देखेंगे। या तो सेम टू सेम थोड़ा बहुत चेंजेस है, जैसे कि यहाँ पर कैप मिलते हैं ब्लू कलर के सस्पेंशन के ऊपर और इस पर आर वन फाइव लिखा है, काफ़ी वो भी खूबसूरत दिख रहे हैं। और यहाँ पर सीट के ऊपर आर वन फाइव एम का लोगो बना हुआ है और सीट कवर का जो डिज़ाइन है वो कार्बन फाइबर जैसा दिख रहा है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसका स्विंग आर्म है सिल्वर कलर का, जो कि हालांकि सिल्वर कलर का नहीं होना चाहिए था, क्योंकि अगर सिल्वर कलर का है तो चैन की गंदगी जब सिल्वर कलर पे लगेगी तब थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि क्विक शिफ्टर है यहाँ पर लगा हुआ है। ये करीब सात आठ हज़ार का क्विक शिफ्टर आता है, जो हम रेड वाली बाइक में भी लगा सकते हैं अगर लगाना चाहे तो। वी थ्री में हम नहीं लगा सकते क्योंकि इसका वायरिंग का सॉकेट होता है वो वी थ्री में नहीं होता है। अगर लगाना चाहे तो लगा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता, पर सीधे सीधे नहीं लगा सकते, ठीक है। तो यहाँ पर है वी थ्री और ये भी काफ़ी बेहतरीन मॉडल है, काफ़ी खूबसूरत बाइक है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं इसके अंदर चेंजेस क्या है, सस्पेंशन के अंदर चेंज है, बटन के अंदर चेंज है और इसका टैंक के अंदर चेंज है और इसका सीट कवर जहाँ पर, और सीट के अंदर ये जो सीट खोलने के लिए जो होल दिया गया था वो भी चेंज है। और यहाँ पर देख सकते हैं हम कि यहाँ पर क्विक शिफ्टर नहीं दिया गया है जो वी थ्री में नहीं मिलता था, और अब की बाइक पे ये मिल रहा है वी फोर में। और प्राइस भी हालांकि थोड़ी सी ज़्यादा है, थोड़ी बहुत ही प्राइस के अंदर इंक्रीज हुए, पर इतना पैसे जायज़ है क्योंकि ये काफ़ी खूबसूरत बाइक है। यहाँ पर बटन देख सकते हो, बटन के अंदर ही किल स्विच और स्टॉप स्टार्ट का स्विच भी यहाँ पर ही दिया गया है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं सीट का जो मैंने कहा था कि सीट खोलने के लिए वहाँ पर ही चाबी का होल दिया गया है। और काफ़ी खूबसूरत बाइक है जिसे हम दूर से देखेंगे पूरी बाइक को, और काफ़ी खूबसूरत लुक देती है ये और आई कैचिंग है। तो यहाँ पर स्टार्ट करके मैं दिखाऊंगा स्टार्ट करके कि ये किस प्रकार से स्टार्ट होती है। इसके मीटर के अंदर फंक्शन देख सकते हो आप, 155 लिखा हुआ आता है। और यहाँ पर एबीएस की न्यूट्रल की लाइट सब चालू है। यहाँ पर हमने स्टार्ट की है बाइक को। और एक बात बता दूँ कि ये ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाती है ये बाइक, और आपका मैसेज फ़ोन वगैरह जो भी आता है वो लाइट के अंदर ब्लिंक करता है, जिससे आपको मालूम पड़ता है कि ये वाला कोई मैसेज करा है या फिर किसी का फ़ोन आया है। तो ये काफ़ी बेहतरीन फीचर्स है और आरपीएम बढ़ने पर आरपीएम लिमिट की लाइट के लाइट भी इसके अंदर सेट की हुई है। अगर आप कॉलेज में पढ़ते हो, अगर आप स्टूडेंट हो तो ये बाइक आप आँखें बंद करके ख़रीद सकते हो, क्योंकि ये 45 का माइलेज देती है और इससे भी ज़्यादा माइलेज देती है, जो आपके जेब पे भारी नहीं पड़ने वाली। और काफ़ी खूबसूरत बाइक है जो आई कैचिंग है, आप कॉलेज में ले जाते हो तो बहुत सारे लोग आपसे इम्प्रेस हो सकते हैं। मैं क्या कहना चाहता हूँ आप समझ सकते हो। तो मेरा review अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, क्योंकि हम ऐसे ऐसे वीडियो लाते रहते हैं और नई बाइक के review भी करेंगे और इसे रिपेयर करने का तरीका भी मैं दिखाता हूँ अगर कुछ भी खामी होती है तो। ठीक है, तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ। चलो तो बाय बाय।